उधार की जूती खैरात का नाड़ा पड़दे मुल्ला ब्याहु उधारा कंगाल पाकिस्तान उपर से महंगे सौक वाले इमरान खान अपने ही देश में अब बिल्कुल नकारा साबित हो रहे हैं जहां पाकिस्तान में मोदी की जैजेकार मची है तो वहीं अमेरीकी अखबारों में गुनगान हो रहा है मोदी का आखिर प्रदान नंत्री मोदी ने ऐसा क्या किया है तो सबसे बड़ी खबर चमोली में जो ग्लेसियर फटा और जो दुरगटना हुई क्या उसके पीछे चीन था चीन ने भारत पर क्या रोप लगाए हैं इसके अलावे बहुत कोच आये जानते हैं इन खबरों को बिस्तार से अब तो सेना के अफसर भी इमरान खान के हाथ में कटोरा पकड़ाने लगे हैं और बड़ी बात ये है कि ये अफसर किसी वक्त में परदान मंत्री इमरान खान के पच्छे में खड़े रते थे अब वही अफसर इमरान खान की बिदेश नीती पर सवाल उठा रहे हैं हाली में एक टीवी चैनल पर बहस के दोरान लेफटिनेंट जनरल अमजद सोईब हलाकी ये रिटार्ड हो चुके हैं ने इमरान खान को नकारा और नलायक तक कह दिया है इनके बारे में जरा आप जान ले अमजद सोईब पाकिस्तान के लिए एक जाना पहचाना नाम है वे मुलक के लगबग हर न्यू चैनल पर आर्मी और बिदेश नीती के एक्सपर्ट के तोर पर नजरा जाते हैं इससे पहले तक तो वो खुले तोर पर इमरान और फोज का बचाव करते आए हैं लेकिन इस बार मामला जब परदान मंत्री मोदी और इमरान खान के तुलना की हुई तो इन्हों ने गजब ढ़ा दिया वैसे जरा इनका बैक्ग्राउंड जालने हाफिस सईद के मामले में ये ये कहते हैं कि अमेरिका ने हाफिस सईद के सिर पर इनाम घोसित कर दिया और अपना यहाँ एजेंट रेमंड डेविस को भेजा ताकि वो कुछ सबूत जुटा सके लेकिन उसको कोई सबूत नहीं मिला फिर भी अमेरिका इस मामले को जिंदा करके रखे हुए है इसका कारण भारत है भारत के दवाब में ही अमेरिका ने इस मामले को तुल दे कर रखा है उसके बाद सोयव ने इमरान का नाम लिये बिना खूब खरी खोटी सुनाई एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि सचाई ये है कि पाकिस्तान का हुकूमत एक नकारा और नालायक आदमी के हाथ में दे दी गई है या ये कहें कि हुकूमत उसकी गुलाम बना दी गई है प लीडर्स अपने देश के लिए काम करते हैं उनका पर्शनल एजेंडा या जाती नहीं होती है वो आने वाली पीडियों के लिए कुछ करना चाहते हैं हमारी डिप्लोमेसी फ्लॉप है क्योंकि हमारे वजीर आजम को कुछ पता ही नहीं रहता ऐसे आदमी की तुलना आप न उसमन देश में भी अब परधानमंत्री मोदी नाम कमा रहे हैं तो वहीं भारत और परधानमंत्री मोदी की चर्चा अब अमेरिकी अख़बारों में पुरजोर तरीके से हो रही है पस्चिमी जगत की मीडिया का ये हाल है कि भारत और खासकर मोदी सरकार के पीछे एक बड परधानमंत्री मोदी की या इस सरकार की कोई बढ़ाई सामने आये पस्चिमी अख़बार परधानमंत्री मोदी या उनकी विदेश नीती या भारत के बारे में कुछ अच्छा अच्छा लिखे ये बहुत कम होता है वाल इस्ट्रीट जनरल जो की अमेरिका का बहुत परति अख़बार है उसने अब भारत की और मोदी सरकार की कूटनिती को सलाम ठोका है इसके संपादकिये में ये लिखा गया है कि भारत दुनिया के एक बड़े नेता के रूप में सामने आया है भारत की कूटनिती की तारीफ करते हुए इस अख़बार ने लिखा है कि भारत रा बातो रात आश्चरी जनक धंग से एक रेस को जीतने की कगार पर है और यह रेस है वैक्सिन कूटनिती की वैक्सिन कूटनिती में जिस तरह से भारत अपने लोगों को वैक्सिन लगा ही रहा है उससे तिन गुना निरियात कर रहा है यह बहुत ही आश्चरी की बात है साथ में यह भी लिखा गया है कि भारत ना सिर्फ अपने देश में बलकि अपने मित्र देशों को भी वैक्सिन दे रहा है और जिन देशों की डिमांड है उन्हें भी पूरी करने की पूरी कोसिस कर रहा है इस अकबार ने लिखा है कि भारत ने एक सच्चे नेता की तरह दिल जितने वाला काम किया है जिस तरीके से भारत ने महामारी से पहले और महामारी के बाद पूरे एसिया में चीजों को सम्हाला है यह तारीफ के काविल है यह पूरा का पूरा आर्टिकल भारत की वैक्सिन शुरू किया दीते दिनों उत्राखंड में जो त्रासदी देखने को मिली है अब उसके लिए ये आसंका व्यक्त की जारी है कि क्या यह चीन की हरकत है क्या चीन ने लेजर बिम से किसी ग्लेसियर को अपना निसाना बनाया और उसे काट कर बिध्वन्स का ये खेल खेला है एक यह चीन द्वारा कित्री रूप से किया गया एक बिध्वन्स था ऐसा सक किया जा रहा है वाडिया हिमालय भूगर्विय संस्थान के निदेशक आलाचन साई ने इस दुरगटना पर आश्चरे व्यक्त करते हुए ये कहा कि यह फरवरी में कैसे हो सकता है केंद्रिय जलाय निदेशक सरत चंद्र ने भी इस दुरगटना के समय पर आश्चरे व्यक्त किया उन्होंने भी कहा कि एका एक ऐसा होना आश्चरी जनक है क्योंकि हर 24 घंटे स्टेलाइट इमेज की समिक्षा होती है और एक दिन पूर्व ऐसे कोई लच्छन दिखाई नहीं देता है पूर्व तक यह माना जाता था कि काली सिर्फ भारत और अमेरिका के पास है किन्तु चीन इस बिसे पर बहुत गंभीरता से रिचर्च कर रहा था चूकि चीन के पास संसार की कई मोडरन टेक्नलोजी है तो ऐसी संभावना जताई जारी है कि उसके पास काली जैसा कोई हतिय या फिर कोई लेजर बीम का सक्तिसाली हतियार था जिसने बिना किसी आवाज के गलेसियर को काटा और इस पूरी घटना को अंजाम दिया क्योंकि गलेसियर सर्दियों में खिसका नहीं करते हैं फरवरी के महिने में जब बर्फ चटान की तरह एक दूसरे से चिपकी रहती ह तो ऐसे में गलेसियर कैसे तूट सकता है ऐसी घटनाय तो खास तोर पर अप्रेल और मई के बाद में होती है बताया जा रहा है कि जो गलेसियर तूटा है वह चीन की सीमा के बिलकुल नजदीक है ऐसे में संभावना व्यक्त की जा रही है कि यदि चीन तिबबत या लदाक खेतρ में भारत के साथ कुछ अधिक नहीं कर पाता है तो वह अरुनाचा लिया किसी अन्य छेतर में नया मोर्चा खोल सकता है और यह सब कुछ ऐसा लग रहा है जैसे चीन के लिए नया मोर्चा था बिना एक विसनिक के उतारे ुसंने भारत के अर्वोखर्वो रुपय का नुकसान किया है तपोवन में बन रहा हाईडरो इलेक्रिक परजेक्ट पूरी तरके से तबाह हो गया है और पहले से ही एक बना हुआ बांध भी पूरी तरी से बहग गया है हाला कि Global Times ने ऐसी किसी भी थोरी से इंकार किया है और Global Times ने इसका सारा दोस भारत के उपर मढ़ा है उसका कहना है कि भारत इस इस इलाके में बहुत जादा खनन कारी कर रहा है निर्मान कारी कर रहा है इसी वज़े से परवतों में इस तरह की चीजे हुई है और Glacier टूटा ह वैसे जब तक आधिकारिक रूप से कोई सोध सामने नहीं आता है तब तक इसे संभावना ही कहा जाएगा वैसे आपको क्या लगता है क्या चमोली के Glacier को तोड़ने में चीन की भूमी का हो सकती है कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं जल्द मिलते हैं अगले वीडियो म नहीं खबर के साथ